दोस्तों, अपने सैनिकों और किसानों के अलावा भारत के लोग भी दो चीज़ों के प्यार में पागल हैं। नंबर एक बॉलीवुड और दूसरा क्रिकेट। हम सब अपने अपने फेवरेट प्लेयर और एक्टरों को देखते हैं और हम उन्हें अपना आदर्श भी मानते हैं। हम हमेशा उनके बारे में कुछ ना कुछ जानने के लिए तैयार रहते हैं। तो क्या आपने कभी सोचा है कि सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले बॉलीवुड अभिनेताओं की कुल संपत्ति कितनी है, वे एक साल में कितना कमाते हैं? तो इस वीडियो में हम आपके लिए भारत के पांच सबसे अमीर फिल्मों के स्टार लेकर आए हैं। इस सूची में आपके पसंदीदा एक्टर भी हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बॉलीवुड अभिनेता भारत, एशिया और दुनिया भर के कुछ सबसे अमीर लोगों में से हैं। लेकिन आप लोग सोचते होंगे कि ये एक्टर्स एक्टिंग करके इतना पैसा कैसे कमाते हैं। ऐसा नहीं है, एक्टिंग करके ये लोग इतना पैसा नहीं कमाते जितना ये अन्य स्रोतों से कमा लेते हैं, जिनमें इनके production house, advertisement, restaurants, real estates, business और कई तो बड़ी बड़ी कंपनियों के ब्रांड एम्बेसडर तक हैं। ये लोग इन बड़ी बड़ी कंपनियों के इक्विटी होल्डर भी होते हैं, जिसके कारण इन्हें बहुत से क्षेत्रों से पैसा मिलता है। इन सभी को देखते हुए ये पांच एक्टर भारत के सबसे अमीर सेलिब्रिटीज़ हैं। नंबर पाँच पर आते हैं Aamir Khan. कुल संपत्ति दो सौ पच्चीस मिलियन डॉलर। चौदह मार्च उन्नीस सौ पैंसठ को जन्मे Aamir Khan की कुल संपत्ति दो सौ पच्चीस मिलियन डॉलर है। ये एक अभिनेता, निर्देशक, निर्माता, लेखक और एक टॉक शो के होस्ट हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर की फिल्म यादों की बारात से की थी और अब ये साठ से अधिक फिल्में पूरी कर चुके हैं। वे Aamir Khan प्रोडक्शन के नाम से एक प्रोडक्शन हाउस भी चलाते हैं और पॉपुलर शो सत्यमेव जयते के होस्ट भी हैं। इन्होंने रीना दत्ता से उन्नीस सौ छियासी से दो हज़ार दो में और फिर किरण राव से दो हज़ार पाँच में शादी की। इन्हें दो हज़ार तीन में पद्मश्री, दो हज़ार दस में पद्म भूषण और दो हज़ार सत्रह में चीन सरकार भारत का राष्ट्रीय खजाना द्वारा सम्मानित किया गया। वे एक फिल्म करने के लिए पैंतीस करोड़ रुपए तक चार्ज करते हैं और वे वीवो, स्नैपडील, सैमसंग आदि जैसे ब्रांडों का समर्थन भी करते हैं। नंबर चार, Akshay Kumar. नेटवर्थ तीन सौ पच्चीस मिलियन डॉलर। आप लोगों के चहीते एक्टर Akshay Kumar उर्फ खिलाड़ी तीन सौ पच्चीस मिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ बॉलीवुड के चौथे सबसे अमीर अभिनेता हैं। नौ सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को जन्मे Akshay Kumar ने सिंगापुर में एक शेफ के रूप में अपना करियर शुरू किया और बाद में फिल्म उद्योग में प्रवेश किया। उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनी पहली फिल्म सौगंध साइन की। दो हज़ार एक में उन्होंने ट्विंकल खन्ना के साथ शादी की। आरव और नितारा कुमार उनके दो बच्चे भी हैं। वे एक अभिनेता, फिल्म निर्माता और हरिओम एंटरटेनमेंट के मालिक हैं। अब तक उन्होंने एक सौ पैंतीस से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है और दो हज़ार नौ में उन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। पॉलिसी बाजार, कजारिया टाइल्स, टाटा मोटर्स आदि जैसे ब्रांडों का वे समर्थन करते हैं। फिल्मों में उनके स्टंट प्रदर्शन के कारण उन्हें भारतीय जैकी चैन के रूप में भी जाना जाता है।
नंबर तीन, Salman Khan, नेटवर्थ तीन सौ साठ मिलियन डॉलर। सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को जन्मे Salman Khan ने मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज में शिक्षा प्राप्त की। अपनी पहली फिल्म बीवी हो तो ऐसी से अपने करियर की शुरुआत की और अब तक एक सौ आठ से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, फिल्म फेयर पुरस्कार, स्टार स्क्रीन पुरस्कार आदि से उन्हें सम्मानित किया गया है। वे एक अभिनेता, निर्माता और प्रस्तुतकर्ता हैं और सलमान खान फिल्म्स के नाम से एक प्रोडक्शन हाउस भी चलाते हैं। Thums Up, Revital H, Dixcy Scott आदि जैसे कई ब्रांडों का वे समर्थन करते हैं। जरूरतमंद लोगों और बच्चों की मदद करने के लिए उनके पास बीइंग ह्यूमन नाम से एक ट्रस्ट भी है। नंबर दो, Amitabh Bachchan, net worth चार सौ पचपन मिलियन डॉलर। बॉलीवुड के महान अभिनेता Amitabh Bachchan चार सौ पचपन मिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ दूसरे सबसे अमीर अभिनेता हैं। उन्हें उद्योग के बिग बी के रूप में भी जाना जाता है। उनका जन्म ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस को हुआ था। उन्होंने पहले उद्योग में अपना हाथ आजमाया, लेकिन बाद में उन्होंने अपनी पहली फिल्म सात हिंदुस्तानी की। वे एक अभिनेता, निर्माता, गायक और टेलीविज़न प्रस्तुता हैं। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री, दो हज़ार एक में पद्म भूषण, दो हज़ार पंद्रह में पद्म विभूषण और दो हज़ार उन्नीस में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित और लगभग दो सौ फिल्मों में अभिनय किया है। उन्होंने उन्नीस सौ तिहत्तर में जया भादुरी से शादी की और वे कौन बनेगा करोड़पति को भी होस्ट करते हैं और वे टाटा स्काई, बीकानेर और बहुत सी कंपनियों का समर्थन भी करते हैं। नंबर एक, Shahrukh Khan, नेटवर्थ छह सौ नब्बे मिलियन डॉलर। बॉलीवुड के सबसे अमीर अभिनेता बॉलीवुड के बादशाह Shahrukh Khan हैं, जिनकी कुल संपत्ति छह सौ नब्बे मिलियन डॉलर है। Shahrukh Khan दो नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को जन्मे। एक धारावाहिक में एक अभिनेता के रूप में करियर की शुरुआत की, लेकिन बाद में भाग्य ने उनका साथ दिया और उन्हें फिल्म दीवाना में पहली भूमिका मिल गई। Shahrukh Khan ने अब तक तिरानवे से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है। वे एक अभिनेता, फिल्म निर्माता, व्यवसायी और टेलीविज़न प्रस्तोता हैं। उन्होंने गौरी खान से शादी की और उनके तीन बच्चे भी हैं, आर्यन, सुहाना और अब्राहम खान। उन्हें दो हज़ार पाँच में पद्मश्री, दो हज़ार सात में ऑर्डर डैश आर्ट्स और दो हज़ार चौदह में फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फिल्मों के अलावा वे रेड चिलीज एंटरटेनमेंट और Kolkata Knight Riders I P L team के भी मालिक हैं और वे कई बड़ी-बड़ी कंपनियों के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। तो दोस्तों, ये थे भारत के पांच सबसे अमीर सेलिब्रिटीज़। इन पांचों में से आपको कौन सबसे ज़्यादा पसंद है कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि आपको ऐसे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you.